Hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कल आप लोग अनाउंसमेंट करके हम बता दिए थे कि डेली जो है आज से आप लोग का रात आठ बजे इंग्लिश का क्लास होगा। तो आज जो है हम लोग इंग्लिश की क्लास करने वाले हैं। ये आप लोग का क्लास फर्स्ट है। आप लोग को मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो है इंग्लिश के कराने वाले हैं, साइनोनिम और एंटोनिम। तो आप लोग जो है क्लास में लास्ट तक बने रहिएगा और इस क्लास का आपको पीडीएफ चाहिए तो आप लोग हमारे टेल, टेलीग्राम ग्रुप में जाकर ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पर जो है हर एक क्लास का पीडीएफ हम प्रोवाइड कराते रहते हैं। और अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस क्लास को अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। क्लास स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, आप लोग को जो है कल जरूर आना है रात आठ बजे, क्योंकि कल जो है हम आपके लिए मैराथन क्लास ला रहे हैं जीके का। तो आप लोग जो है उसमें जरूर आइएगा रात आठ बजे। तो चलिए क्लास का स्टार्ट करते हैं। तो क्लास जो है आज आप लोग का साइनोनिम और एंटोनिम का होने वाला है। डेली आपको साइनोनिम और एंटोनिम के क्वेश्चन मिलेंगे। तो पहला नंबर इसमें वर्ड है वो है निगार्डली। निगार्डली जो है एक एडजेक्टिव है, इसका साइनोनिम होता है मिसरली और पार्सिमोनियस। मिसरली और पार्सिमोनियस होता है इसका साइनोनिम निगार्डली का। एंटोनिम की बात करें निगार्डली का तो, तो निगार्डली का एंटोनिम हो गया जीनिरियस। क्या? जीनिरियस। तो आपको निगार्डली के बारे में मालूम चलिए कि सिनोनिम क्या होता है और एंटोनिम क्या होता है निगार्डली का। निगार्डली एक एडजेक्टिव है और इसका सिनोनिम हो गया मिसरली और पार्सिमोनियस और एंटोनिम है जीनिरियस। अब आगे चलते हैं, सेकंड नंबर हमारा क्या वर्ड है? सेकंड नंबर है प्रिस्क्राइब। प्रिस्क्राइब का प्रिस्क्राइब जो है एक वर्ब है और इसका साइनोनिम होता है ऑर्डर और एडवाइस और एंटोनिम हो गया डिसअलाउ और रिजेक्ट। तो आपको साइनोनिम एंटोनिम प्रिस्क्राइब का ये मालूम चल गया कि साइनोनिम ऑर्डर और एडवाइस होता है, एंटोनिम डिसअलाउ और रिजेक्ट होता है और प्रिस्क्राइब जो है एक वर्ब है। थर्ड नंबर में चलते हैं, क्या वर्ड है? थर्ड नंबर वर्ड है सपोर्ट। सपोर्ट भी एक वर्ब है, सपोर्ट वर्ड एक वर्ब है। इसका साइनोनिम होता है help, carry, hold up, keep, keep up. क्या क्या होता है synonym? Help, carry, hold up, keep up. तो आपको सपोर्ट का साइनोनिम मालूम चल गया और इसका एंटोनिम क्या होता है? अपोज। एंटोनिम सपोर्ट का होता है अपोज, अपोज और सपोर्ट जो है एक वर्ब है। तो सपोर्ट के बारे में मालूम चलिए कि इसका साइनोनिम और एंटोनिम क्या होता है। आगे चलते हैं, आगे है हमारा वर्ड मैग्निफिसियंट। मैग्निफिसियंट एक एडजेक्टिव है। क्या है? एडजेक्टिव है। मैग्निफिसियंट का साइनोनिम होता है स्प्लेंडिड और स्पेक्टेकुलर। स्पेक्टेकुलर, स्पेक्टेकुलर और स्प्लेंडिड जो है साइनोनिम होता है किसका? मैग्निफिसियंट का। और इसका एंटोनिम होता है अनइंस्पायरिंग और मोडेस्ट। तो मैग्निफिसियंट के बारे में मालूम चल गया साइनोनिम और एंटोनिम, और ये क्या है? एडजेक्टिव है। आगे चलते हैं, फाइव नंबर में हमारा जो वर्ड है वो है एफ्लिक्शन। एफ्लिक्शन एक नाउन है और इसका साइनोनिम होता है डिसऑर्डर और डिजीज। डिसऑर्डर और डिजीज जो है एफ्लिक्शन का साइनोनिम होता है और एंटोनिम क्या होता है? रिलीफ और कंफर्ट। तो आप लोग को साइनोनिम और एंटोनिम बता दिए। अब चलते हैं हम लोग वन वर्ड सब्सटीट्यूशन में। वन वर्ड सब्सटीट्यूशन पढ़ेंगे, इसमें हम लोग क्या-क्या पढ़ते हैं देखिए आपको बता देते हैं। फर्स्ट नंबर में है स्टडी ऑफ माउंटेन को ओरेलॉजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टडी ऑफ माउंटेन को ओरेलॉजी, जो पहाड़ों का अध्ययन करता है उसको ओरेलॉजी बोलते हैं। सेकंड नंबर में द स्टडी ऑफ लैंग्वेज, जो भाषा का अध्ययन करता है उसको फिलोलॉजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Philology. One who against the religion, जो धर्म के विरुद्ध हो उसको हेरेटिक, क्या बोलते हैं? हेरेटिक। फोर नंबर में एक collection of flag, bunting. Five number में hand writing that can not be read, जो हैंड राइट, जो किसी का जो हैंड राइटिंग है वो पढ़ नहीं सकता है, पढ़ नहीं सकता है उसको क्या कहते हैं? इलिजिबल। क्या बोलेंगे? इलिजिबल। सिक्स नंबर में है fear of height. Fear of height को क्या, जिसे हाइट से, ऊंचाई से डर लगता है उसको एक्रोफोबिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एक्रोफोबिया। सेवन नंबर में है वन हु हेट मैनकाइंड, इसको क्या बोलते हैं? वन हु हेट्स मैनकाइंड का वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन क्या हो जाएगा? मिस एंथ्रोप। क्या हो जाएगा? मिस एंथ्रोप। एट नंबर में है one who can neither read nor write, जो व्यक्ति जो, जो ना लिख सकता है और ना ही पढ़ सकता है, ना ही लिख सकता है और ना ही पढ़ सकता है उसको इलिटरेट बोलेंगे। क्या बोलेंगे? इलिटरेट। नाइन नंबर में है one who knows many language, जो, जो ज़्यादा मतलब बहुत सारे लैंग्वेज का ज्ञान रखता हो, जो बहुत सारा लैंग्वेज जानता हो या फिर ज्ञान रखता हो, जो भी बोले सब सेम है, तो उसको क्या बोलेंगे? पॉलीगोट। क्या बोलते हैं? पॉलीगोट। टेन नंबर में है one who eats human flesh, cannibal, जो मानव का मांस खाता है उसे क्या बोलते हैं? कैनिबल। तो आप लोग को आज हम लोग और एंटोनिम फिर वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी आप लोग को करा दिए हैं, तो ये सब जो है आप लोग जो है याद कर लीजिएगा, क्योंकि जो है इंग्लिश में यही सब क्वेश्चन ज़्यादा पूछ रहे हैं, तो आप लोग इसको याद कर लीजिएगा। एक और बात देखिए, आप लोग को इसका आंसर जरूर बताना है, करेक्ट स्पेलिंग। इसमें क्या करना है, आप लोग को चूज करना है कि कौन इनमें से सजेशन का करेक्ट स्पेलिंग है, क्योंकि कर, करेक्ट स्पेलिंग से जो है आपके क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं। तो आप लोग जो है ये भी मतलब इंग्लिश, इंग्लिश जो है पढ़ते रहिएगा, जिससे आपको क्या होगा कि स्पेलिंग का जो है अच्छा नॉलेज हो जाएगा। तो आप लोग को जो कमेंट करके बताना है, चीटिंग नहीं करना है, आपको खुद से बताना है कि सजेशन का इनमें से कौन सा जो है करेक्ट स्पेलिंग है। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और आप लोग से अब मिलते हैं हम कल के क्लास में, कल जो है रात आठ बजे जीके का मैराथन क्लास में। तो आप लोग उस क्लास में जरूर आइएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग आइएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होगा। तो आप लोग को उसी क्लास में मिलते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास कराएंगे। तो चलिए मिलते हैं आप लोग से कल के क्लास में। जय हिंद, वंदे मातरम।